फतेहाबाद में स्वास्त विभाग ने मेडिकल फीस की गाडलाइण में बदली की है स्वास्त विभाग की नई गाडलाइण में नागरिक अस्पताल में पोस्त मांटम के बाद अगर किनी कारणों से शौ रखा जाता है तो 300 रुपे प्रती दिन के हिसाब से फीस देनी होगी लेकिन पहले इस तरह के मामले में 50 रुपे ही फीस ली जाती थी हाला कि पोस्टमाटम प्रक्रिया पहले की तरह ही फ्री रखी गई है और साथ इलावारे शोग को रखने पर कोई सुल्ख नहीं है जो भी रिवाइजड रेट्स अभी लागू किये गए हैं सिविल हॉस्पिटल में जैसे कि मौर्शरी की रिगार्डिंग जो रेट्स फिक्स किये गए हैं वो एस पर गवर्मेंट की नोटिफिकेशन के हिसाब से चेंजिस उसमें किये गए हैं जो पोस्टम के लिए बॉडिज आती हैं या फिर जो अन्नोन बॉडिज हैं उसके लिए कोई चार्जिस नहीं हैं वो फ्री ओफ कॉस्ट हैं अगर कोई ओन रिक्वेस्ट कोई प्राइवेट पार्टी अपनी किसी डेट बॉडि को रखवाना चाहती हैं फ्रीजर में तो उसके लिए एस पर गवर्मेंट रेट्स थ्री हंड़र्ड रुपीस पर डी के चार्जिस जो हैं वो लिये जा रहे हैं और जो बाकी जो रेट्स हैं जैसे मेडिकल एक्जामिनेशन के या ड्राइविंग लाइसेंस के जो हैं वो आइस पर नोटिफिकेशन जो गवर्मेंट की है उसके हिसाब से चेंजिस किये गए हैं पहले गर्मेंट के जो फिक्स चार्जिस थे उसके हिसाब से लिये जा रहे थे 50 रुपीस पर डे का था अभी जो रिवाइज़ रेट्स 300 पर डे के हिसाब से ले रहे हैं इसके अलावर इसके ट्राइव लाइसेंस की फीस नोटिफिकेशन के इसाब से 100 रुपीस है पर कंडिडेट और अगर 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 हो रहा है तो वह 500 का टेगरी वाइस डिसाइड है 500 300 और 200 के रेट्स इसमें पर चूट की जो यह पीस हम ले रहे हैं इसके अलावा हरियाना स्वास विभाग ने कुछ अन्य मेडिकल फीस की फीस की गाईलाइन में कुछ फेर बदल किया है नई गाइडलाई में मेडिकल करवाने और MLC फीस को लेकर कुछ रहा दी गई है इसके अलावा कुछ नई फीस भी लागू की गई है विभाग ने BPL, आयुसमान, विद्वा, दिव्यांग, डिलेवरी से पहले और डिलेवरी 42 दिन के बाद तक कोई केस आता है तो उसकी भी फीस नहीं ली जाएगी हलाकि अनक केटेगरी को पहले की तरह 2500 रुपए फीस देनी होगी इसके अलावा सरकारी अस्पताल में लैब टेस्ट बिलकुल फ्री है वहीं ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अब केवल 100 रुपए देनी होगी ब्योरो रपोर्ट भारत 24